Pandora's box is open and out in front of all of us. अब ये Pandora leaks क्या है? पनामा लीक्स तो सुने थे, नहीं सुने थे तो अभी सुन लीजिएगा। ये Pandora leak क्या है, आखिर ये Pandora नाम कहां से आया, sachin tendulkar का नाम इसमें कैसे आया, और, अ, sachin tendulkar, अ, के अलावा anil ambani का नाम है इसमें, किरण मजुमदार का नाम है, और भी बहुत सारे, अ, लोगों का नाम है, नीरव मोदी का भी नाम इसमें सामने आ रहा है। तो भाई वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, ये आपके नॉलेज को पक्का बूस्ट करेगा, ये मेरा गारंटी। और मैं आसान शब्दों में समझाऊंगा so that each one of you can understand. So watch the video till very last. मेरे को मोटिवेट करने के लिए पहले लाइक बटन दबा दीजिए, चैनल SUBSCRIBE कर लीजिए, BELL ICON दबा दीजिए, so that you don't miss out in any of the notification. Now Pandora's box is open, but ये Pandora शब्द क्या है? एक्चुअली Pandora शब्द जो है ना, it's a dubbed word. इस, uh, पूरे रायते को एक नाम देना था, तो इसलिए, uh, इंटरनेशनली इसको नाम दिया गया Pandora, ठीक है। और इसका कोई सिग्निफिकेंस नहीं है, बट इसके अंदर जो चीज शॉकिंग रेवलेशंस है, मतलब it's very glaring, आंखें फटी की फटी रह जाएंगी आपकी। मैं बता दूं, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अ, अपना टैक्स प्लानिंग करने के लिए, और कुछ लोग टैक्स इवेजन के लिए ऑफशोर एंटिटीज में, ऑफशोर मतलब समझ में आता है, फॉरेन कंट्रीज में कंपनीज खोलते हैं। आज से फॉर एग्जांपल अगर आपके इंडियन बैंक अकाउंट में पैसा रहेगा, करोड़ों अरबों रुपया आपके इंडियन बैंक अकाउंट में रहेगा, तो इनकम टैक्स जो है आपसे जानकारी मांगेगा, भाई इतना आपके इंडियन बैंक अकाउंट में पड़ा है करोड़ों अरबों रुपया, टैक्स दीजिए इसके ऊपर। सो समटाइम्स what happens, जो मनी लॉन्ड्रर लोग रहते हैं, sometimes the money launderers what they do is, इन लोग ऑफशोर, ऑफशोर मतलब समझ में आ रहा है, फॉरेन कंट्रीज, ऑफशोर यानी फॉरेन कंट्रीज में, अ, शेल कंपनीज खोल लेते हैं। शेल कंपनीज मतलब शैम, मतलब जस्ट अपना ब्लैक मनी पार्क करने के लिए ऑफशोर यानी फॉरेन कंट्रीज में कंपनीज खोल देते हैं, और वो कंपनीज का कोई बिजनेस नहीं रहता, वो कंपनीज का कोई बिजनेस नहीं रहता जी, खाली अपना जो ब्लैक मनी है वो कंपनी के अकाउंट में ट्रांसफर करके रख देते हैं। सर वहां पर टैक्स नहीं लगेगा। इन लोग ऐसा जगह ये सब कंपनीज खोलते हैं जहां पर टैक्स है ही नहीं। तो there are various tax haven countries. Tax haven countries मतलब there is no taxation in that country. Example British Virgin Islands, ठीक है, एंड ऐसा और भी बहुत सारे कंट्रीज हैं, ठीक है, दुबई जहां पर कोई डायरेक्ट टैक्स नहीं है। तो ऐसे बहुत सारे फॉरेन कंट्रीज हैं जहां पर कोई, अ, टैक्स नहीं लगता। तो इन लोग क्या करते हैं, वहां पर फॉरेन कंट्रीज में अपना कंपनीज खोल देते हैं, वहां पर, अ, कंपनी के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं, और कंपनी के ओनर यही रहते हैं। कंपनी के ओनर तो यही है, चेकबुक इन्हीं के हाथ में है, तो इन्हीं का पैसा है और टैक्स लगा नहीं, और आराम से जो मनी आपको चाहिए नहीं था फ्यूचर में चाहिए रहेगा करोड़ों अरबों रुपया, वो उसमें पार्क कर दिया, तो इंडिया में टैक्स नहीं देना पड़ा। और साथ ही साथ फॉरेन कंट्री में क्योंकि आपने वहां पर कंपनीज खोल दिया ऐसा जगह जहां पर टैक्स है ही नहीं, तो वहां पर भी टैक्स नहीं देना पड़ा सब। But are we going to enjoy that money? हाँ, बाहर में फॉरेन प्रॉपर्टीज वगैरह खरीद सकते हो, foreign bungalow, foreign beach, foreign island लोग खरीद करके बैठ जाते हैं। अब ये लीगल है कि इलीगल है सर? इज इट लीगल और इलीगल? मैं आपको बता दूं, ये लीगल तभी है जब आपने यहां पर इंडिया में जो इनकम टैक्स रिटर्न्स फाइल किया उसमें आपने डिस्क्लोज किया है, और इलीगल है अगर आपने यहां पर इंडिया में इनकम टैक्स रिटर्न्स में डिस्क्लोज नहीं किया। अब sachin tendulkar साहब का नाम सामने आया है, ठीक है, let me tell you, I am not being at all bias, ठीक है। sachin, anil ambani, नीरव मोदी, इन लोग सबका नाम यहां पर सामने आया है। सचिन के स्पोक्स पर्सन ने यहां पर यह बताया है कि इंडिया का इनकम टैक्स रिटर्न्स में यह सब बात डिस्क्लोज था। हाँ, उसका भी इन्वेस्टमेंट था ऑफशोर एंटिटीज में, लेकिन वो ऑफशोर एंटिटीज जो है ना, लास्ट लीक हुआ था ऐसा पनामा लीक, तो उसके बाद sachin tendulkar ने क्या किया था, sachin tendulkar ने जब पनामा लीक्स हुआ था ना लास्ट बार, ऐसे ही सामने आया था जब सबका नाम, तो तीन महीना के अंदर वो कंपनी को लिक्विडेट कर दिया था और अपने इंडिया का इनकम टैक्स रिटर्न में सारा डिटेल्स दे दिया था। लेकिन anil ambani का बात करें, anil ambani अपने आप को बैंकरप्ट घोषित कर रहा है कोर्ट में, और एक तरफ बैंकरप्ट घोषित कर रहा है और एक तरफ करोड़ों अरबों रुपया, करोड़ों अरबों रुपया जो है ऑफशोर एंटिटीज में उसका पड़ा हुआ है, ठीक है। सो समझ में आ रहा है आपको? अब देखिए, ये है shocking revelations boys and girls, these are the shocking revelations. तो ये pandora paper क्या है? pandora paper क्या है? ऑफशोर एंटिटीज दुनिया भर के जितने भी है ना, वहां से सब ये सब इंफॉर्मेशन लीक हो गया, ठीक है। बहुत सारे जो सीक्रेट एजेंसीज रहते हैं उन लोग ये सब इंफॉर्मेशन जो है लीक जो है उन्होंने मिलकर के कर दिया है। किसने लीक किया ये पता नहीं चलता, बट लीक हो चुका है। अब जैसे अगर हम लोग anil ambani का बात करें, anil ambani, हाँ, who declares bankruptcy in one UK court has 18 asset holding offshore companies। बताओ 18 तो ऑफशोर कंपनी खोल रखा है। फ्यूजिटिव मतलब भगोड़ा। Nirav Modi sister set up a trust just one month before he fled India, offshore trust बना करके चला गया जस्ट वन मंथ बिफोर वो इंडिया से भागा था। Husband of Kiran Mazumdar Shaw, promoter of Biocon, आपने सुना होगा नाम, उसने भी एक ऐसे ही ट्रस्ट जो है वो बनाया। तो भाई ऐसे बहुत सारे एंटिटीज है, बहुत सारे एंटिटीज जो है आपको यहां पर दिखाई देंगे। जैसे मैंने आपको बताया सचिन का भी नाम यहां पर जो है शामिल है। जी हाँ, ये देखिए five important five important highlights of the Pandora leaks. Several offshore entity owners, समझ में आ गया ऑफशोर एंटिटी ओनर सब कौन होता है? जो ऑफशोर फॉरेन में टैक्स हेवन कंट्रीज में कंपनी खोल दिया, लेकिन है वो हिंदुस्तान में ही बैठा हुआ और यहां बैठा बैठा जो है फॉरेन कंट्री में कंपनी खोल दिया। ये लीगल है कि इलीगल है? इसमें कुछ देखो, इलीगल कब होगा? जब वो कंपनी मेयर शैम है, टैक्स इवेजन के लिए बनाया गया, उस कंपनी का कोई ऑब्जेक्ट ही नहीं है, उस कंपनी का कोई बिजनेस ही नहीं है, वो खाली आपका ब्लैक मनी होल्ड कर रहा है और आपने यहाँ का इनकम टैक्स रिटर्न में भी ऐसे डिस्क्लोज नहीं किया, तब ये इलीगल है। Several offshore entity owners even in India have been found to adopt the means of uh, post Panama paper scenario. ठीक है, पोस्ट पनामा पेपर सिनेरियो मतलब नए नए तरीके से उन्होंने अपना ब्लैक मनी पार्क करने का जो है तरीका निकाला। Twenty thousand crore, twenty thousand crore rupees इस तरीके से सामने आया। Sports icon sachin tendulkar asked for liquidation of his entity in the British Virgin Island just 3 months after the Panama paper exposed. ठीक है, और, अ, sachin tendulkar ने जैसे मैंने आपको बताया लिक्विडेट कर दिया था अपना कंपनी को 3 महीना बाद, और, अ, उसके स्पोक्स पर्सन ने कहा है कि, अ, इनकम टैक्स रिटर्न में भी ये सब चीज डिस्क्लोज था। <clears throat> राइट, तो देखो individuals accused in economic offences and under investigation, जिन लोग के ऊपर यहाँ पर इकोनॉमिक ऑफेंस चलता है, इन्वेस्टिगेशन चलता है ना हिंदुस्तानी लोग के ऊपर, उन लोग क्या करता है, they have created offshore network in tax havens like Samoa, Belize, Cook Island. ठीक है, ये सब क्या है, टैक्स हेवन कंट्रीज है। British Virgin Island, Panama Island, ये सब भी टैक्स हेवन कंट्रीज है। इसमें से कुछ इन लोग, ज्यादातर लोग कौन है, ज्यादातर इंडिविजुअल ऐसे हैं, या तो वो जेल में सजा काट रहे हैं, या उनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन पेंडिंग है, या वो अभी बेल पर बाहर है। ऐसे लोग हैं ज्यादातर शामिल इसमें, राइट। अब देख लो ना, anil ambani जी के ऊपर जो है कोर्ट में केस चल रहा है, एक तरफ वो बोल रहे हैं हम बैंकरप्ट है, और एक तरफ उनका दुनिया भर का ऑफशोर एंटिटी सामने आया। अच्छा, इससे दिक्कत क्या होता है, इनइक्वालिटी जो है ना वो राइज हो जाता है, the gap between rich and poor वो राइज हो जाता है, है ना भाई, इसीलिए जो है ये सब दिक्कत आता है। सो आई होप आपको PANDORA leak जो है वो समझ में आया होगा ये क्या है। सारा जिन लोग का नाम, सारा सेलिब्रिटी लोग का नाम, अ, जिन लोग का यहाँ पर सामने आया PANDORA leak में, जरूरी नहीं है कि वो सब के सब जो है वो इलीगल काम किए। अगर उन्होंने अपने भारत के इनकम टैक्स रिटर्न में डिस्क्लोजर किया है, दूसरा बात, बाहर में जो कंपनीज खोले उनका कोई ऑब्जेक्ट है, वो शैम कंपनी नहीं है, just to hold the black money नहीं है, तब वो लीगल है। लेकिन अगर कोई ऑब्जेक्ट भी नहीं है और यहां पर इनकम टैक्स रिटर्न में भी आपने डिस्क्लोज नहीं किया, तब वो इलीगल है, तब वो टैक्स इवेजन है। Thank you, do share this video with all and keep loving me. I will reciprocate the same love to you. Bye bye. Share कर दो, लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो।